अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे 69,000 शिक्षक भर्ती के लेटेस्ट अपडेट्स क्या है और आज हो चुकी है आपकी 20 जून दिन गुरुवार की बड़ी अपडेट्स देखने वाले हम लोग। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे कि किस मेरिट पर मिलेगी आपको naukri। आप लोगों के ढेर सारे सवाल आए हैं हमारे पास दोस्तों, तो हर एक सवाल पर बात होगी दोस्तों। सबसे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले दोस्तों वीडियो की नोटिफिकेशन ये सब सबसे पहले आपको मिले। और वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि दोस्तों ये आपके ऑन डिमांड वीडियो है और आप लोग को देखिए ढेर सारे सवाल की लिस्ट है, ठीक है ना। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे, सवाल पढ़ लेते हैं आप लोगों के कि 60 गुणांक पर कैसे मिलेगी naukri, ठीक है। अपनी चॉइस लिस्ट किसी को ना बताएं। जी हाँ दोस्तों, ये आप लोगों के लिए टिप्स है कि आप लोग जो भी चॉइस करिएगा, प्रेफरेंस डालिएगा कि हमें naukri कहाँ पर लेनी है, वो कभी आप किसी को ना बताइएगा। और विज्ञप्ति में क्या लिखा दोस्तों, इस पर भी हम बात करेंगे। अगर आपने विज्ञप्ति नहीं पढ़ी तो उस पर भी बात हो जाएगी। अपने घर के पास कैसे ले naukri दोस्तों, ये अच्छी बात है क्योंकि अभी ट्रांसफर वाला फॉर्म चल रहा है, वो आगे भी हो जाएगा दोस्तों, उसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। क्या आपने अभी तक अपनी चॉइस लिस्ट बना ली है, ये क्वेश्चन है। सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट रखे हैं। क्या शिक्षक दिवस से पहले आप लोग को naukri मिलेगी? रिवाइज answer key में कितने नंबर बढ़ेंगे और संशोधित उत्तर माला किस दिन जारी होगा और उम्मीद पर आपकी दुनिया कायम है। तो दोस्तों इतने सारे ढेर सारे सवाल हैं, तो चलिए एक एक करके सभी का आंसर हम देंगे आज। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे किस मेरिट पर आपको मिलेगी naukri। जी हाँ दोस्तों, पहला क्वेश्चन ये लिया जाएगा आपका कि किस मेरिट पर मिलने वाली है आप लोग को naukri, कितने अंक कम से कम या कितना गुणांक आपका कम से कम होना चाहिए। देखिए दोस्तों, इस पर बात करने से पहले इसके नीचे वाले क्वेश्चन पर बात कर लेते हैं कि 60 गुणांक पर कैसे ले naukri, नहीं तो आपको कंफ्यूजन क्रिएट होगा, यार ऐसा कैसे हो सकता है। तो सबसे पहले दोस्तों डिस्कस करेंगे 60 गुणांक अगर आपने पाया है, अगर आप ओबीसी वर्ग से आते हैं, एससी से आते हैं, ठीक है, और एसटी कैटेगरी से, ये तीन कैटेगरी होंगी दोस्तों आपके पास। देखिए अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो 60 गुणांक पर 40 और 45 कट ऑफ पर naukri पाना काफी मुश्किल है दोस्तों। ये बात तो पूरी तरीके से क्लियर है आप लोगों के लिए भी, सबको पता है कि 60 गुणांक पर दोस्तों जनरल कैटेगरी में naukri पाना लगभग इम्पॉसिबल है। लेकिन दोस्तों एक तरीका बन सकता है। क्या बन सकता है दोस्तों, आप लोग को पता है यूपी में जितने भी जिले आते हैं आप लोग हर एक जिले से अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म को। तो दोस्तों अगर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं तो आप लोग अप्लाई भी जरूर करेंगे, ये भी सबको पता है। तो दोस्तों आप लोग हर एक जिले से अप्लाई करिएगा और उम्मीद बनाइएगा कि कहीं से आपकी naukri लग जाए। लेकिन दोस्तों आप लोग विशेष तौर पर अगर आप इस तीन कैटेगरियों से आते हैं, ओबीसी, एससी और एसटी, तो आप लोग क्या 60 गुणांक पर naukri पा सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, डेफिनेटली naukri पा सकते हैं। करना क्या होगा ये समझिए आप लोग। कहीं कहीं दोस्तों शिक्षा मित्रों की संख्या ज्यादा होगी, पोस्ट कम आएगी। मतलब हो सकता है दोस्तों कि जहां पर जनरल की पोस्ट ज्यादा आ जाए, ओबीसी, एससी, एसटी की पोस्ट कम हो, या वहां पर शिक्षा मित्रों की संख्या बढ़ जाए, कुछ भी हो सकता है मानने के लिए दोस्तों, कुछ भी मान सकते हैं और ये हो सकता है, ये पॉसिबल है दोस्तों, ठीक है, प्रैक्टिकली।
तो वहां पर shikshamitra अगर दोस्तों जनरल कैटेगरी से स्वैप कर जाते हैं, मतलब उनकी सीटें दोस्तों ले लेते हैं, तो मतलब बचेगा क्या, जनरल सीटें ले लिया शिक्षा मित्रों ने सारी। अब बची दोस्तों वहां पर ओबीसी, एससी और एसटी की कुछ सीट्स खाली हो जाएंगी, ओबीसी की भी, एससी की भी, और आप लोगों की दोस्तों एसटी कैटेगरी की भी सीट्स खाली होंगी। तो वहां पर दोस्तों हो सकता है कि आपकी कट ऑफ थोड़ी सी डाउन हो और आप लोग 60 गुणांक पर naukri पा सकेंगे। अगर आप ओबीसी से आते हैं तो थोड़ा दोस्तों आपके लिए मुश्किल होगा, लेकिन naukri बन जाएगा, पूरे चांसेस हैं दोस्तों। आप लोग हर एक जिले से अप्लाई करिएगा और अपनी प्रेफरेंस लिस्ट मत बताइएगा। जिन दोस्तों के आपके ज्यादा नंबर आ रहे हैं उनसे थोड़ी आप लोग चालाकी करवा सकते हैं दोस्तों। कैसे चालाकी करा सकते हैं, आप उनको बताइएगा कि जहां की कट ऑफ ज्यादा जाने वाली हो पहले वहां पर वो ट्राई करेंगे। जैसे मान लेते हैं दोस्तों, होगा क्या, अगर आपके दोस्तों 60 नंबर बन रहे हैं और आपके दोस्त के 70 अंक का गुणांक बन रहा है, तो जैसे मान लेते हैं अगर दोस्तों 60 नंबर वाला बच्चा पहला लखनऊ को टिक करता है, ठीक है, और 70 नंबर वाला पहला बच्चा लखनऊ को टिक करेगा, तो 70 नंबर वाले बच्चे को पहले लखनऊ मिलेगा, 60 वाले को बाद में। तो अपने आपको 70 नंबर जो नंबर का गुणांक बनेगा उस दोस्त से आपको ये बोलना है, यार दोस्त तू फिलहाल लखनऊ मत डाल, कुछ और चूज कर ले, मतलब इलाहाबाद हो गया, प्रयागराज जिसका नाम बदल गया, या कुछ और। तो इससे छोटे छोटे आपको बेनिफिट्स मिलेंगे, अगर आपको पता होगा सही से तो आप इसको समझ पाएंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं फिलहाल ये हमने ये बात आपको बहुत सही कही कि अपनी चॉइस लिस्ट मत बताइएगा किसी को कभी भी। जिस बच्चे के नंबर ज्यादा उसको तो कभी मत बताइएगा, नहीं तो आपको दिक्कत में आ सकते हैं। या बहुत अच्छा दोस्त हो तो उसकी चॉइस लिस्ट आप खुद से बनाइएगा और उसको 70 नंबर जैसे उसका गुणांक बन रहा है तो आपको पहला प्रेफरेंस जो आपने भरा उसको भरने ही मत दीजिएगा। दोस्तों आप लोग छोटी छोटी बातों पर ही ध्यान रखेंगे तभी आपकी एक अच्छी चॉइस लिस्ट तैयार होगी। तो आप लोग हर एक छोटी छोटी बातों को ध्यान जरूर रखिएगा और अपने दोस्तों को आगाह करिएगा। आपके जो बेस्ट फ्रेंड होंगे सिर्फ उनसे साझा कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों याद रखिएगा कि उनको अगर आपके उनके नंबर ज्यादा है तो आपको वो उनसे ये बात जरूर कहनी कि यार सेम चॉइस मत भरो, नहीं तो तुम्हें पहले मिल जाएगा, हमें तो नहीं मिलेगा। वैसे क्योंकि ज्यादा गुणांक वाले बच्चों को कहीं ना कहीं naukri तो मिल ही जाएगी, कम गुणांक वालों को ही थोड़ी सी दिक्कत होगी। अगर आप लोग स्मार्ट वे तैयार करेंगे तो भी आप लोग naukri पा सकते हैं। दोस्तों वो तरीका हम आपको जब आपका जितने भी जिले आ जाएंगे तो वो तरीका दोस्तों हम लास्ट टाइम आपको बताएंगे कि आप लोग वो स्मार्ट तरीका क्या है। ठीक है दोस्तों, ये होती है स्मार्ट तरीका दोस्तों, एक कंफ्यूजन क्रिएट करना, मतलब एक लहर तैयार करना कि सभी बच्चे पहला जिला लखनऊ भरने वाले हैं तो सभी बच्चे दोस्तों आ जाएंगे लखनऊ लखनऊ लखनऊ। ठीक है, कि मतलब कहा यह जाएगा कि यहाँ की कट ऑफ सबसे कम जाने वाली है, सभी लोग ऐसा प्रिडिक्ट करेंगे कि यहाँ की कट ऑफ सबसे कम जाएगी, तो सभी बच्चे पहला प्रेफरेंस लखनऊ को अगर भर देते हैं तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे दोस्तों जो अपना पहला प्रेफरेंस किसी और जिले को भरेंगे तो उनको वहां से बेनिफिट मिल जाएगा। दोस्तों ये बात आपको जब सारे जिले आ जाएंगे, डिसाइड हो जाएंगे कि किस जिले में कितनी सीट्स आ रही है naukri के लिए, तो दोस्तों वो हम तरीका तब आपको बताएंगे। इसलिए कहा था चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अगर आपका कम गुणांक आ रहे हैं तो आपके लिए ये तरीका रामबाण एक तरह से इलाज ही होगा दोस्तों, और आसानी से आप लोग naukri पा सकेंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों थोड़ा बहुत की विज्ञप्ति में आखिर क्या लिखा था।
देखिए दोस्तों, जो विज्ञप्ति आई थी अगर आपने उसको सही से पढ़ा हो तो उसमें कट ऑफ को लेकर किसी भी प्रकार का कोई जिक्र नहीं है। पासिंग मार्क को लेकर दोस्तों एक भी चीज उसमें नहीं लिखा है, ना तो 40-45 लिखा है दोस्तों, ना तो 60-65 लिखा है, ना तो दोस्तों उसमें ये लिखा कि ये शिक्षक भर्ती 68,500 की पार्ट 2 है। तो ये तीन बातें दोस्तों थी, ना तो पार्ट 2 है, ना तो 40-45 है, ना तो 60-65। दोस्तों विज्ञप्ति में बस यही सब लिखा था कि अगर आप लोग उसमें कुछ भी गलती करते हैं फॉर्म भरते समय तो उसके जिम्मेदार आप पूरी तरीके से खुद होंगे और आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाए, उस पर आपने खुद साइन कर रखा है। तो बस इतना ही विज्ञप्ति में दोस्तों लिखा है, तो आप लोग को इसमें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है कि विज्ञप्ति में क्या है, कैसे है, क्या होगा, तो इससे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए दोस्तों। तो फिलहाल विज्ञप्ति में ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे कि आपको परेशान हो। तो दोस्तों विज्ञप्ति हमने पहले भी पढ़ चुके हैं, तो विज्ञप्ति में फिलहाल ऐसा कुछ नहीं है, तो आप लोग को परेशान नहीं होना है। अब बात करते हैं दोस्तों जरा ये एक आप लोग को अच्छा क्वेश्चन आया था कि अपने घर के पास कैसे ले naukri. दोस्तों हमने आपको एक तरीका बताया था कि आपको एक सर्किल क्रिएट करना होगा, कैसे ऐसे एक सर्किल बनाना होगा दोस्तों, ठीक है। कुछ ऐसे तरीके से दोस्तों अगर आप लोग जितने भी जिले होंगे दोस्तों, आपका यहाँ पर मान लेते हैं मिड पॉइंट पर अगर आपका घर है दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, तो आप लोग को दोस्तों ऐसे ही जिला का निर्धारण करना है, ऐसे ऐसे। अगर दोस्तों आप लोग ऐसे naukri पाएंगे तो आप लोग अपने घर से सबसे पास में होंगे। अगर दोस्तों मान लेते हैं आपको इस ग्रीन सिग्नल पर भी दोस्तों अगर आपको यहाँ naukri मिल जाती है तो यहाँ से आपकी दूरी ज्यादा नहीं होगी, बस ऐसे। दोस्तों अगर आपने सही तरीका नहीं अपनाया तो दोस्तों सीधे आप लास्ट पॉइंट पर आएंगे, हो सकता है दोस्तों यहाँ से आप यहाँ चले जाएं। तो ये तरीका दोस्तों आप लोग जरूर यूज करिएगा, सर्किल तरीका। अगर आपको समझ में आए तो आप लोगों को कमेंट करिएगा, उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दी जाएगी। तो आपको सर्किल वाला लॉजिक याद रखना है और इसी तरीके से दोस्तों आप लोग अपने जो घर के पास जिले आते हैं उसको आपको डिसाइड करना है कि आप लोग को naukri कहाँ पर लेनी है। तो ये तरीका दोस्तों बहुत ही कारगर होगा आप लोगों के लिए और घर के सबसे नियरेस्ट आप लोग दोस्तों naukri पा सकेंगे। डेफिनेटली दोस्तों इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। जो घर के पास सबसे अच्छा स्कूल होगा, सबसे पास में होगा, वहां पर आप लोग naukri पा पाएंगे। अब बात करेंगे दोस्तों जरा, क्या आपने अभी तक अपनी चॉइस लिस्ट बना ली है, प्रेफरेंस लिस्ट या जिसको कहें चॉइस लिस्ट? देखिए दोस्तों अगर आपने अभी तक नहीं बनाई तो ये आपकी थोड़ी सी गलती है। अगर आप 60-65 में पास हो रहे हैं तो दोस्तों ये तुरंत आप लोग तत्काल से तत्काल अपनी प्रेफरेंस लिस्ट जरूर बनाई कि 60-65 वाले बच्चे तो बाहर हो ही नहीं सकते। 40-45 और 60-65 को लेकर बात चल रही है तो 60-65 वालों के पास अपनी हर एक जिले की प्रेफरेंस लिस्ट होनी चाहिए, ठीक है ना। तो आप लोग दोस्तों जल्द से जल्द बनाइए, अगर आपने अभी तक नहीं बनाई है। इस वीडियो देखने के बाद जरूर बना लीजिएगा, जिससे कि दोस्तों जब आपको naukri चाहिए हो तो उसमें आपकी कोई भी किसी भी प्रकार की कोई कंफ्यूजन ना हो। और स्मार्ट वे वो आपको बाद में बताया जाएगा कि कैसे naukri पा सकते हैं। अब बात करते हैं कि सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट रखें। जी हाँ दोस्तों, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हमने आपको पहले वीडियोस में बता चुके हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए कि अगर ये भर्ती प्रक्रिया जुलाई माह में संपन्न होती है, या उम्मीद करते हैं दोस्तों कि जुलाई में, जैसा कि योगी सरकार ने ऐलान किया या कहा है कि हम जुलाई तक सारे केस जितने भी चल रहे हैं पेंडिंग उसको हम समाप्त करा देंगे।
तो दोस्तों अगर जुलाई में समाप्त होता है तो आपके पास डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, जैसे कि अगर शिक्षक भर्ती आती है, जल्द से जल्द कार्य शुरू होता है तो उसमें आपकी कोई भी छोटी मोटी मिस्टेक्स ना हो पाए। अब दोस्तों एक सवाल और अच्छा आया था, काफी सबसे बड़ा सवाल है आज का, ये हम कहेंगे क्या शिक्षक दिवस से पहले मिलेगी naukri? देखिए दोस्तों उम्मीद कर रहे थे कि शिक्षक दिवस से पहले सभी बच्चों को ज्वाइनिंग मिल जाएगी दोस्तों, तो अच्छा रहेगा कि हाँ शिक्षक दिवस आ गया तब तक आप लोग अपनी naukri करते हुए दिखेंगे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि शिक्षक दिवस से पहले आप लोगों को naukri मिल जाएगी और शिक्षक दिवस तक आप लोग अपनी ज्वाइनिंग एक्सेप्ट कर लेंगे और वहां पर naukri करना शुरू कर देंगे, ठीक है। अब एक और अच्छा सवाल था कि रिवाइज आंसर की में कितने बढ़ेंगे नंबर बढ़ेंगे, ठीक है। ये काफी अच्छा सवाल है कि रिवाइज आंसर की जारी तो होगी लेकिन उसमें नंबर कितने बढ़ने वाले, 2 नंबर, 4 नंबर, 10 नंबर, 15 नंबर। एक बता देना चाहते हैं दोस्तों, खाली आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि 142 प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज कराई जा चुकी है, 142 प्रश्नों पर ऑब्जेक्शन किया गया आप लोगों के द्वारा। तो दोस्तों लेकिन 142 नंबर नहीं बढ़ने वाले, हम ये आपको बात क्लियर करेंगे। नंबर तो कम ही बढ़ेंगे, ज्यादा नंबर अगर चेंज होने की संभावना बनेगी दोस्तों तो उन क्वेश्चन को डिलीट कर दिया जाएगा और आपकी जो नई कटऑफ बनाएगी दोस्तों उस कम प्रश्नों पर या 110 जैसे मानते 10 प्रश्न हटाए जाते हैं दोस्तों तो उसमें 140 नंबर पर नई कटऑफ बनाई जाएगी। अब बात होगा दोस्तों संशोधित उत्तरमाला किस दिन जारी होगा या इसको रिवाइज आंसर की हम कहते हैं। तो संशोधित उत्तरमाला को लेकर दोस्तों यही अपडेट है कि सरकार ने तो एक बात शायद क्लियर कर रहे हैं, जो न्यूज़पेपर के हवाले से खबर आई थी कि उन्होंने ये कहा था कि हम फिलहाल संशोधित उत्तरमाला result के टाइम में जारी करेंगे। इससे ये होगा कि तुरंत तुरंत दोस्तों रिवाइज आंसर किया और आपका result जारी होगा तो दोस्तों उसमें टाइम कम रहेगा, बीच का गैप कम होगा, जिससे कि बच्चे फिर से केस कोर्ट की पनाह में ना जा पाए। जैसे कोर्ट में जाएंगे तो फिर से स्टे ले लेंगे, उसके बाद दोस्तों result जारी करने में दिक्कत हो सकती है। एक चीज हम आपको और क्लियर करेंगे दोस्तों, अगर ये चाहे रिवाइज आंसर की कल के कल जारी हो चाहे एक महीने बाद हो, तब भी बच्चे दोस्तों कोर्ट में जरूर जाएंगे। अगर उनको लगता है कि उनको जो प्रश्न में नंबर मिलने चाहिए उस पर अगर उनको नंबर नहीं मिलते तो वो कोर्ट में तो जरूर जाएंगे। तो ये बात गलत है, रिवाइज आंसर की जल्द से जल्द जारी कर देनी चाहिए। अब दोस्तों लास्ट बात करेंगे, उम्मीद पर दुनिया कायम है। जी हाँ दोस्तों, सभी बच्चों को उम्मीद है कि जल्द से जल्द सरकार कोई बड़ा फैसला लेगी और स्टेप लेगी जिससे कि हर एक बच्चे को फायदा मिलेगा। और दोस्तों उम्मीद करते हैं कि हाँ सरकार ये कदम बहुत ही जल्द उठाएगी जिससे कि आने वाले टाइम में आप लोग को नौकरियां जल्द से जल्द मिल सके। और उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये शिक्षक भर्ती शिक्षक आपका जो शिक्षक दिवस है दोस्तों उससे पहले संपन्न हो जाए, तो हर एक बच्चे भाई शिक्षक दिवस तक टीचर की अपनी जो ज्वाइनिंग है उसको एक्सेप्ट करें और जाके वहां पर naukri स्टार्ट कर पाए। तो दोस्तों और भी अपडेट्स के लिए आप लोग हमारे साथ बने रहिए, आप लोग अपने सवाल पूछते रहिए दोस्तों और आपको आंसर किया जाएगा। और दोस्तों फिलहाल कुछ बच्चे ये कहते हैं कि फर्जी केसेस पर लगाम लगाई जानी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, कि जो भी आजकल जितने ज़्यादा से ज़्यादा केसेस होते हैं उसको उतने केसेस नहीं होने चाहिए, जिससे कि एक केस के चक्कर में दोस्तों 4 लाख बच्चों की ज़िंदगी दांव पर लग जाती है। आप लोगों को पता है ना, 4,10,000 बच्चे इस केस के पेंडिंग चल रहे हैं। अगर दोस्तों एक केस एक बच्चे ने कर दिया तो 4 लाख बच्चों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, या तो कुछ अलग किया जाए कि उस बच्चे का बात अलग से सुना जाए और इन बच्चों को मतलब वेट लिस्ट में ना डाला जाए। तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में कुछ इस पर अपडेट्स आए आने वाले टाइम में दोस्तों, आज नहीं करें क्योंकि कुछ बड़े संशोधन होते हैं वो समय लगता है, लेकिन फिलहाल अगर कुछ बच्चों की वजह से 4 लाख बच्चों की जिंदगी दांव पर है तो वो भी बड़ी बात है दोस्तों। उस पर भी अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे आने वाले समय में क्या होगा। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड और आपका दिन शुभ हो।